तो good morning students, welcome to Police Wallah Classes. मैं तनु चौधरी आज आपको पढ़ाऊंगी static GK। Static GK में आज हमारा टॉपिक रहेगा LAKES. LAKES मतलब झीलें। तो क्या होती हैं LAKES? LAKES जल का वह स्थिर भाग होती है जो चारों ओर भूमि से घिरा होता है, यानी ये वो वाटर बॉडीज हैं जो चारों ओर जो सराउंडेड रहती हैं लैंड से, ठीक है। तो आपने सभी ने तालाब देखे हैं, तो ये तालाब का ही बड़ा रूप होता है। तालाब में और झील में एक बेसिक डिफरेंस रहता है, वो रहता है कि गहराई। तालाब की गहराई जो है कम रहती है और झीलों की ज़्यादा रहती है। तालाब में जो आपका प्रकाश है वो तली तक चला जाता है, यानी बॉटम तक आपकी लाइट, सनलाइट जो है वो जाती है, लेकिन झीलों में ऐसा नहीं होता। तो झीलों की जो स्टडी होती है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको बोल देते हैं limnology. Study of lakes limnology को बोला जाता है, ठीक है। तो अभी हम देखेंगे LAKES के टाइप्स, बट देख लेते हैं कि किस कितने टाइप की होती है। तो टाइप्स, अभी हम टाइप्स डिस्कस कर लेते हैं। तो टाइप्स में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे fresh water lake. Fresh water lake, फिर आपकी होती है सॉल्ट वाटर लेक, फिर आपकी रहती है glacial lake, crater lake, oxbow lake, lagoon, और एक आपकी रहती है आर्टिफिशियल लेक। तो ये आपके कुछ टाइप्स होते हैं LAKES के। तो अभी हम देख लेते हैं फ्रेश वाटर लेक, यानी मीठे पानी की झील। इसमें ऐसा नहीं होता है कि उसमें चीनी डली होती है, जो पीने लायक पानी होता है, जो जिन झीलों का पानी जो है पीने लायक होता है उनको फ्रेश वाटर लेक बोलते हैं। फिर हम सेकंड पे आते हैं सॉल्ट वाटर लेक, यानी जिनका पानी सॉल्टी रहता है उनको सॉल्ट वाटर लेक बोलते हैं। फिर आती है आपकी ग्लेशियल लेक। ग्लेशियल लेक जो ग्लेशियर के पिघलने से आपकी LAKES बनती है उनको ग्लेशियल लेक बोलते हैं। फिर आती है आपकी क्रेटर लेक। क्रेटर लेक आपकी जब वोल्केनिक इरप्शन होता है, इनको आप वोल्केनिक LAKES भी बोल सकते हैं। वोल्केनिक इरप्शन के बाद आपके जो गड्ढे हो जाते हैं उनमें जो पानी रुक जाता है, स्टिल वाटर रहता है ना। LAKES की हमने एक प्रॉपर्टी देखी कि वहाँ पे स्टिल वाटर रहता है, तो यहाँ पे क्या रहेगा क्रेटर LAKES में कि आपका जो पानी है वो रुक जाता है, तो वो किसका फॉर्म फॉर्मेशन करता है, क्रेटर LAKES का, यानी आपकी जो ज्वालामुखी से आपकी जो LAKES फॉर्म होती हैं। फिर आता है आपका ऑक्सबो लेक। ऑक्सबो लेक को हिंदी में गोखुर झीलें भी बोलते हैं। ये गोखुर झीलें क्या होती है, तो आपको पता है कि नदी आपकी बहती है तो वो इस तरीके से कुछ आपकी कई बार विसर्प की आकृति में बहती है। तो जो मोड़ होते हैं ना नदियों के, तो मोड़ पे जो पानी कई बार आपका ऐसे ऐसे बहता है, तो फिर कई बार क्या होता है कि नदियाँ मुड़कर मुड़ के ना बह के सीधी अपना रास्ता बदल लेती है। तो जो साइड में ये ऐसे मोड़ पे जो ये पानी होता है ना, ये अलग कट जाता है, जो मेन स्ट्रीम होती है, मुख्य जो धारा होती है, उससे अलग कट जाता है। तो ये कुछ इस तरीके का आपका पानी आपका यहाँ पे रुक जाता है, जो आपका ऑक्सबो जो आपकी LAKES हैं उनका निर्माण करता है। फिर आपकी आती है लेगून लेक। तो लेगून लेक क्या होती हैं, इनको हिंदी में अनूप झीलें भी बोलते हैं, अनूप झीलें। तो आपने अब इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो अनूप झीलें होती क्या हैं, तो ये आपकी मेनली जो आपका तटीय क्षेत्र होते हैं ना समुद्र के, कोस्टल रीजन्स, वहाँ पे आपकी ये पाई जाती हैं। समुद्र की लहरें होती हैं वो कभी ऊंची आती हैं, तो वो पानी जो है आपका स्टोर हो जाता है वहाँ पे, और फिर बीच में रास्ता जो है कोरल रीफ्स और बाकी जो सैंड वगैरह है उससे आपका रास्ता ब्लॉक हो जाता है, वो पानी वहीं पे रुक जाता है, जिससे क्या किसका निर्माण होता है, लेगून LAKES. ये आपकी कोस्टल रीजन्स पे होती है। और फिर लास्टली हम देख लेते हैं आर्टिफिशियल लेक। जैसा नाम से ही पता है कि जो मैन मेड होगी LAKES उनको हम आर्टिफिशियल लेक बोलेंगे। तो ये आपके कुछ टाइप्स थे लेक के जो हमने डिस्कस कर लिए। हमें लेक पता चल, चल चुका है कि क्या होती है लेक। स्थिर जल जो होता है चारों ओर भूमि से घिरा हुआ, ये आपका लेक होता है। लिम्नोलॉजी स्टडी हुई, टाइप्स हमने डिस्कस कर लिए। अब हम आते हैं मेन टॉपिक पे, वो है LAKES IN INDIA. तो हमारे राज्यों और कई सारे यूटीज़ में हमारी बहुत सारी झीलें हैं, तो हम उनके जो इम्पोर्टेंट है कुछ डिस्कस कर लेते हैं, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है उनको हम डिस्कस कर लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं जम्मू कश्मीर से। जम्मू कश्मीर, तो आज हम जो LAKES हैं उनको ट्रिक्स से याद करेंगे। याद आप वैसे भी कर सकते हैं बट इससे इजी रहता है थोड़ा। तो अब हम ट्रिक यूज करते हैं। ट्रिक, ट्रिक क्या रहेगी? कश्मीरी, कश्मीरी वूल में नाग नागिन डालेंगे। तो ये ट्रिक जो है आपको याद करनी है। उसके बाद क्या रहेगा कि कश्मीरी वूल में नाग नागिन डालेंगे। आप नाग नागिन याद रखेंगे और कश्मीरी वूल मतलब ठंड, उससे आप रिलेट कर सकते हैं। फिर हम जो LAKES है वो डिस्कस कर लेते हैं। कश्मीर से कश्मीर मतलब कश्मीर की LAKES के बारे में बात कर रहे हैं। वूल से वुलर, वुलर झील, नाग, नाग से आपका शेषनाग झील, शेषनाग झील, वेरीनाग झील, नागिन झील। अब नागिन वर्ड पे आते हैं तो नागिन झील, नागिन झील, और डालेंगे से आपका डल झील। ये सब झीलें आपकी जम्मू कश्मीर की जो इम्पोर्टेंट झीलें हैं वो हैं। तो अब हम वुलर लेक के बारे में बात कर लेते हैं। वुलर लेक क्वेश्चन आ जाता है कि सबसे बड़ी मीठे पानी की झील यानी fresh water lake of India largest, तो वो क्या है? वो आपकी वुलर झील है। ये आपकी सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है आपकी, ये फ्रेश वाटर लेक है, ये आप याद कर सकते हैं। तो जम्मू कश्मीर की हमने डिस्कस कर ली, तो फिर अब चलते हैं लद्दाख की ओर। तो अभी हम डिस्कस करेंगे लद्दाख। लद्दाख तो इसमें हम एक ट्रिक यूज कर लेते हैं पहले, फिर मैं आपको कुछ बताती हूँ इसके बारे में। ट्रिक, ट्रिक क्या रहेगी? लद्दाख, लद्दाख की ट्रिक आपकी रहेगी पान गैंग में, गैंग में मोरी सो कार हैं, मतलब पान गैंग है उसमें मेरी सौ कार है। आप गैंग जैसे गैंग होते हैं वैसे करके कुछ याद कर सकते हैं कि कोई गैंग है उसमें मेरी सौ कार है। तो इसकी हम अभी LAKES डिस्कस करेंगे। तो पान, पान गैंग, पान गैंग से आप याद कर सकते हैं पोंगेंग, पोंगेंग झील। मोर, मोरी, मोरी से आप याद कर सकते हैं मोरीरी झील, मोरीरी झील। और सो कार से आप याद कर सकते हैं शो कार झील। तो ये आपकी लद्दाख की कुछ इंपॉर्टेंट LAKES के बारे में हम बात किया। तो ये जो पेंगोंग झील है, अभी आपने रिसेंटली देखा होगा कि राहुल गांधी ने एक विजिट करी है। वो अपने फादर जो भारत के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी, उनके बर्थडे पे वो लद्दाख का उन्होंने आ, उनका टूर था। तो उन्होंने वहाँ पे वो पेंगोंग लेक जो है, पेंगोंग लेक पे उन्होंने विजिट करी क्योंकि उनके फादर को ये काफ़ी पसंद थी। तो पेंगोंग लेक आपने कई बार देखा होगा कि कोई विजिट करता है लद्दाख में तो आपने देखा होगा कि उनका फोटोज़ जरूर फोटोज़ जरूर होते हैं। एक ब्लू कलर का आपका पानी होता है, सूखे सूखे पीछे पहाड़ होते हैं, तो वही ये काफ़ी ब्यूटीफुल टूरिस्ट प्लेस है। ये है आपकी क्या, पेंगोंग झील। तो ये हमने लद्दाख का डिस्कस कर लिया। अब फिर हम चलते हैं हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल की जो है हम LAKES डिस्कस कर लेते हैं। हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश के लिए हम ट्रिक यूज करेंगे। ट्रिक, ट्रिक हम यूज करेंगे भृगु, भृगु बोला, भृगु बोला रेणुका, रेणुका परेशान मन में, परेशान मन में सूरज और चंद्र देखो। तो ये ट्रिक आप ऐसे याद कर सकते हैं कि भृगु बोला रेणुका परेशान मन में सूरज और चंद्र देखो। तो अब हम डिस्कस कर लेते हैं यहाँ की ट्रिक के हेल्प से कि यहाँ पे कौन कौन सी LAKES आपकी है। तो भृगु से आपकी हुई भृगु लेक, ये प्रीवियस ईयर आया हुआ क्वेश्चन है कि भृगु लेक आपकी कहाँ पे है, भृगु झील। उसके बाद आपकी रेणुका से रेणुका झील, रेणुका झील। परेशान से आपकी पराशर झील, पराशर झील। मन, मन से आपकी मणि महेश झील, मणि महेश झील। और लास्टली सूरज और चंद्र को भी डिकोड कर लेते हैं। तो सूरज से सूरज ताल और चंद्र से आपका चंद्रताल। तो ऐसे करके आपको ट्रिक के माध्यम से आपको आसानी रहती है याद करने में। तो हमने हिमाचल प्रदेश की जो LAKES हैं वो डिस्कस कर ली। अभी उसके बाद हम चलते हैं उत्तराखंड। उत्तराखंड, उत्तराखंड, तो उत्तराखंड के लिए हम ट्रिक यूज करते हैं। ट्रिक आपकी क्या रहेगी? ट्रिक आपकी रहेगी सूरज और चंद्र, चंद्र को छोड़कर सभी ताल, सभी ताल। तो यहाँ पे ज्यादातर जो झीलें हैं आपकी उनके नाम के पीछे ताल है, तो हम उससे याद कर लेते हैं। सूरज और चंद्र हमने पहले डिस्कस कर लिया। सूरज और चंद्र कहाँ पे है वो आपका हिमाचल प्रदेश में हम पढ़ चुके हैं ट्रिक के माध्यम से पिछली स्लाइड में। अभी हम डिस्कस करते हैं उत्तराखंड की जो LAKES हैं उनके बारे में। तो उत्तराखंड में, उत्तराखंड में आपकी नैनीताल, ये तो सभी को पता है, नैनीताल, देवताल, सातताल, मालाताल, आपका रासक ताल, आपका डोडी ताल, आपका खुरपा ताल और आपका नोकिया छाल ताल।
तो ये आपकी उत्तराखंड की जो कुछ LAKES हैं वो हैं। तो ये आपने देख लिया, आपने ट्रिक यूज कर ली, सूरज और चंद्र को छोड़कर सभी ताल, ये हमारी उत्तराखंड की जो LAKES हैं हमने वो डिस्कस करी। अभी हम चलते हैं उत्तर प्रदेश, मतलब यूपी। तो ट्रिक क्या रहेगी? ट्रिक आपकी रहेगी राधा कृष्ण गोविंद बोले भरत। तो ट्रिक क्या है कि राधा कृष्ण बोले भरत, यूपी वाले भी करेला खाते हैं, यूपी वाले भी करेला खाते हैं। तो अब इसको देख लेते हैं कि आपका कौन-कौन सी LAKES हैं। तो, तो डिस्कस करते हैं। ट्रिक क्या बोल रही है कि राधा कृष्ण गोविंद, तो ये तीनों शब्दों को हम देखते हैं। राधा कुंड, राधा कुंड, कृष्ण कुंड, कृष्ण कुंड, गोविंद से गोविंद वल्लभ पंत सागर, के बाद भरत कुंड, और फिर हम नेक्स्ट लाइन पे आते हैं यूपी वाले भी करेला खाते हैं। तो यूपी वाले भी करेला, करेला से आपकी क्या है? करेला झील, और आपकी भी भीखा झील। तो ये आपकी यूपी की जो इंपॉर्टेंट लेक हैं वो है। तो अभी हम बात कर लेते हैं वो गोविंद वल्लभ पंत सागर। क्वेश्चन कई बार आ जाता है कि हमने आर्टिफिशियल LAKES के बारे में पढ़ा था, क्या होती हैं आर्टिफिशियल लेक? जो मानव द्वारा निर्मित होती हैं। तो ये जो है गोविंद वल्लभ पंत सागर इंडिया की सबसे बड़ी आर्टिफिशियल लेक है। ये आपकी रिहंद जो नदी है वहां पे आपकी ये है। तो गोविंद वल्लभ पंत सागर, ये आप याद रखेंगे। ट्रिक आपने देख ली, राधा कृष्ण गोविंद बोले भरत, यूपी वाले भी करेला खाते हैं। तो इससे आपको आसानी रहेगी याद करने में। फिर हम डिस्कस करते हैं चंडीगढ़।
चंडीगढ़ में आपकी एक ही लेक है जिसका नाम है सुखना। तो आप उसको ऐसे भी याद रख सकते हैं कि चड्ढी सुखाना, ऐसे आप इसको याद कर सकते हैं। वैसे ज़रूरत नहीं है ट्रिक की, बट स्टिल हम सबकी बता ही रहे हैं तो ये भी बता देते हैं कि इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं। फिर आप क्या करेंगे कि इसका नाम लिख लेते हैं हम सुखना लेक। ये एक ही लेक है, सुखना झील आपकी जो है ये आपकी कहाँ पे है, ये आपकी चंडीगढ़ में है। तो ये आपका कंप्लीट हो गया चंडीगढ़। हमने जम्मू कश्मीर की लेक डिस्कस कर ली, हिमाचल, उत्तराखंड, यूपी और हमारा आपका चंडीगढ़। तो अभी हम चलते हैं राजस्थान। तो राजस्थान का देख लेते हैं। ओके, राजस्थान, राजस्थान में आपकी कौन-कौन सी LAKES हैं आपको पता है? सिटी ऑफ LAKES किसको बोला जाता है वो सभी को पता होगा, उदयपुर। तो अभी हम उदयपुर आपका राजस्थान में है, तो अब हम राजस्थान की जो LAKES हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। तो ट्रिक, आइए ट्रिक देखते हैं। तो ट्रिक आपकी क्या रहेगी, ट्रिक, ट्रिक यूज करते हैं। ट्रिक, ट्रिक इसकी रहेगी दीदी, काफी सारी LAKES हैं यहाँ पे। दीदी नाक संभाल कर पुष्प लाना, नाक संभाल कर पुष्प लाना, पुष्प लाना, जय पिछोला, जय पिछोला, राज फतेह करके आएगा। तो अब हम देख लेते हैं राजस्थान की LAKES. तो यहाँ पे ओके, तो दीदी, दीदी से क्या रहेगा आपका डीडीवाना लेक, डीडीवाना, डीडीवाना झील। नाक, नाक से आपका नक्की झील, नक्की झील। नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं, संभाल, ये आपकी हुई सांभर झील। उसके बाद कर से आपका कडीला झील, कडीला झील। फिर आपकी आती है पुष्कर झील, पुष्कर झील। नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं, लाना, लूनकरसर झील, लूनकरसर झील। फिर हम नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं। यहाँ तक हमने देख लिया दीदी नाक संभाल कर पुष्प लाना। ये लाइंस आप याद करके सारी जो झीलें हैं ना उनके नाम याद कर सकते हैं, जैसे दीदी नाक संभाल कर पुष्प लाना, डीडीवाना झील, ना, नक्की झील, सांभर झील, कडीला झील, पुष्कर झील। अब नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं, जय पिछोला यानी जयसमंद झील। फिर आपका नेक्स्ट वर्ड है आपका, ये आपकी हुई पिछोला झील। नेक्स्ट आपका वर्ड रहेगा राज, तो राज से राजसमंद, राजसमंद झील। नेक्स्ट आपकी फतेह वर्ड बचा आपका, तो ये है आपका फतेह सागर, फतेह सागर झील। तो अभी हमने सारी राजस्थान की जो इम्पोर्टेंट है LAKES वो डिस्कस कर ली। हम अब सांभर झील के बारे में बात करते हैं। तो सांभर झील, अगर क्वेश्चन आता है कि ये आपकी लार्जेस्ट, सांभर झील में आपका काफ़ी सारा नमक का जो है प्रोडक्शन होता है, पहले ये बात कर लेते हैं। और यहाँ पे आपके विंटर्स में आपके काफ़ी सारे माइग्रेटरी जो बर्ड्स होते हैं ना वो आपके यहाँ पे आते हैं। तो ये कहाँ से आते हैं माइग्रेटरी बर्ड्स, आपको पता है? विंटर्स में कुछ विदेशी पक्षी आते हैं जिनको माइग्रेटरी बर्ड्स बोला जाता है। ये कुछ फ्लेमिंगो वगैरह होते हैं। और ये कहाँ से आते हैं? ये साइबेरिया और आपके नॉर्थ एशिया से आते हैं आपके विंटर्स में। ये सांभर लेक पे आपके आते हैं। तो सांभर लेक का एक और इम्पोर्टेंट आपका क्वेश्चन बनता है कि ये आपकी biggest inland salt water lake, तो सांभर झील जो आपकी है ये आपकी biggest inland salt water lake है। यहाँ पे आपका नमक का प्रोडक्शन होता है और यहाँ पे आपके काफी सारे माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं विंटर्स में। तो ये हमने डिस्कस कर लिया राजस्थान का। राजस्थान में आपका उदयपुर में आपका उदयपुर को क्या बोला जाता है हमने वो भी डिस्कस किया, क्या बोला जाता है, सिटी ऑफ LAKES. तो ये हमने अभी आपके कुछ राज्य डिस्कस कर लिए हैं, जैसे आपका जम्मू कश्मीर, आपका लद्दाख, आपका हिमाचल, यूपी और उत्तराखंड, और अभी हम राजस्थान तक पहुंचे हैं। बाकी का राज्य हम नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करते हैं। Thank you for watching.